नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत हमारे चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi राष्ट्रपति से मिलने गए तो लेह दौरे के बाद अब प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से मिलने जाते हैं तो चाइना को लेकर जो आधे घंटे तक बातचीत हुई, क्योंकि ये आधिकारिक तौर से ट्वीट करके कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर ये आधे घंटे की बातचीत थी प्रधानमंत्री Narendra Modi और राष्ट्रपति Ramnath kovind के बीच। लेकिन जो स्थिति इस वक्त बनी हुई है चाइना को लेकर और जिस तरीके से सीमा पर विवाद है, इसे देखते हुए ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अब युद्ध की स्थिति बनी हुई है। पूरी तरीके से भारत ने तैयारी कर ली है, क्योंकि चाइना जिस तरीके से अपने विस्तारवादी नीति की तहत वो सीमा पर अपनी मिसाइलें, अपने फाइटर प्लेन और जिस तरीके से वो पहले से ही बंकर और तमाम तरीके के युद्ध की तैयारियां कर रहा था, उसे देखते हुए अब भारत ने भी पूरी तैयारी कर ली है और चाइना को उसके ही भाषा में जवाब देने के लिए अब Modi सरकार पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। और इसीलिए पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi लेह में जाते हैं, लेह का दौरा करते हैं और वहां की स्थिति का भी जायजा लेते हैं। और इसके बाद अब आपको बता दें कि राष्ट्रपति Ramnath kovind से मिलने जाते हैं, तो ये साफ संकेत है कि किस तरीके से अब कभी भी युद्ध शुरू हो सकता है, क्योंकि जो चाइना के इस वक्त उसके मंसूबे हैं वो अच्छे बिल्कुल भी नहीं है। एक तरफ वो आधिकारिक तौर पर कहता है कि जो विवादित स्थल है वो उस पर पीछे हटने को तैयार है, वो बातचीत से मामले को सुलझाने के लिए तैयार है, लेकिन जो उसके मंसूबे हैं और जो उसके लक्षण इस वक्त दिखाई देते हैं उससे बिल्कुल भी नहीं लगता कि वो पीछे हटने को तैयार है। वो आधिकारिक तौर पर कहता है, लेकिन वो पीछे से हमेशा वार करता है और इसी को देखते हुए अब Modi सरकार बिल्कुल भी भरोसा चाइना पर नहीं कर सकती और इसीलिए अब इतना बड़ा फैसला लिया जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से तीनों सेनाएं तैयार हैं, चाहे वो नौसेना हो, थल सेना हो या वायु सेना हो, लगातार वो अलर्ट पर है। और प्रधानमंत्री Narendra Modi लेह में जाकर सेना के जवानों का हौसला बढ़ाते हैं और वहां पर जाकर ये कहते हैं कि कोई भी अगर शांति की अपील करता है और अगर शांति चाहता है तो उसको बहादुरी की जरूरत है, लेकिन कायर कभी शांति की बात नहीं कर सकता। तो ये बिल्कुल सटीक चाइना के लिए बैठता है, क्योंकि चाइना कभी भी शांति नहीं चाहता। दुनिया भर में उसकी विस्तारवादी नीति की वजह से वो पूरी दुनिया में कुख्यात है और सिर्फ और सिर्फ भारत ही नहीं, पूरी दुनिया चाइना से इस वक्त परेशान है। और इसीलिए अब चाइना को उसी की भाषा में उसको सबक सिखाने के लिए अब दुनिया के कई देश इस वक्त भारत के साथ हैं और चाइना के खिलाफ खड़े हुए हैं। लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस तरीके से देखा जा सकता है कि जो सीमा में चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हो, चाहे वो रक्षा सौदे हों, लगातार प्रधानमंत्री Narendra Modi इस पर ध्यान दे रहे हैं। साथ में ही सेना और सरकार का जो इस वक्त हम देख सकते हैं कि दोनों एक साथ मिलकर दुश्मन से लड़ रहे हैं, ये पहली बार हुआ है। तो सरकार और सेना दोनों मजबूती से डटी हुई है और जिस तरीके से चाइना इस वक्त स्थिति बनाए हुए है, गलवान घाटी में गोगरा, हॉट स्प्रिंग और पेंगोंग में आमने सामने दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने खड़ी हुई हैं और इसी को लेकर आज राष्ट्रपति से प्रधानमंत्री मिलने जाते हैं और ये जो तनाव है बॉर्डर पर, इसी को लेकर आधे घंटे दोनों के बीच में बातचीत होती है और दो दिन पहले ही प्रधानमंत्री Narendra Modi बॉर्डर पर तैनात जवानों से मिलने जाते हैं और बिना नाम लिए चीन पर उन्होंने हमला भी बोला और जिसके बाद तीखी मिर्ची चाइना को लगी थी। और इसी के साथ आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने भी बहुत अहम ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि भारत इतिहास के बेहद नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। हम एक साथ कई आंतरिक और बाहरी चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, लेकिन हमें जो चुनौतियां दी जा रही हैं उसका सामना करने का हमारा निश्चय दृढ़ रहना चाहिए। तो इससे ये साफ संकेत है चाइना के लिए और देश में बैठे दुश्मनों के लिए। तो एक तरफ भारत कोरोना वायरस की महामारी से लड़ रहा है, दूसरी तरफ वो चाइना से भी लड़ रहा है। जो देश में चाइना के समर्थन में लोग बैठे हुए हैं, देश उनसे भी इस वक्त लड़ रहा है। तो ये जो उपराष्ट्रपति का ये ट्वीट है ये भी बहुत अहम है और ये देखा जा सकता है कि जो उन्होंने कहा है उसका सामना करने का हमारा निश्चय दृढ़ रहना चाहिए, यानी कि हम कभी भी इसमें जो जिस तरीके की स्थिति बनी हुई है हम पूरी तरीके से तैयार हैं, चाइना को उसी भाषा में मुंहतोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इससे पहले भी अमित शाह ने बयान दिया था कि हम कोरोना से भी लड़ाई लड़ेंगे और चीन से भी हम दोनों ही युद्ध जीत कर रहेंगे। तो ये देखा जा सकता है इस वक्त ये बड़े-बड़े फैसले भी Modi सरकार ले रही है और इस वक्त किस तरीके से देश की अखंडता और संप्रभुता के लिए Modi सरकार इस वक्त काम कर रही है। और एक तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi राष्ट्रपति से मिलते हैं, दूसरी तरफ आपको बता दें कि वायुसेना की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और किस तरीके से वायुसेना के वरिष्ठ अधिकारी ने इस पर बताया कि हम किसी भी हालात से निपटने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। उन्होंने कहा कि वायुसेना पहले ही लेह और श्रीनगर समेत कई प्रमुख वायुसैनिक केंद्रों पर अपने सुखोई 30 एम के आई मिराज 2000 विमान तैनात कर चुकी है। और इसी के साथ एक फ्लाइट लेफ्टिनेंट ने भी इस पर बताया कि हम सभी आपात स्थितियों से निपटने में सक्षम हैं। चिनूक हेलीकॉप्टर और M I seventeen V five सेना की अग्रिम चौकियों के लिए रोज उड़ान भरते हैं ताकि जरूरतों में कोई भी कमी ना हो। युवा फ्लाइट लेफ्टिनेंट ने भी इस पर बताया। उन्होंने कहा कि भारतीय वायुसेना के हर कर्मी का जोश हमेशा ऊंचा रहा है, यानी कि जिस तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के तहत उन्होंने ये कहा है कि जिस तरीके से भारतीय जो सैनिक हैं उनका जज्बा उस वक्त भी हाई था और उसी तरीके से इस वक्त भी उनके जोश में कोई कमी नहीं है, किसी वक्त भी वो चाइना से मुकाबला करने के लिए तैनात हैं। और इस पर उन्होंने कहा कि हम किसी भी चुनौती को पूरा करने के लिए तैयार हैं, हमारा जोश हमेशा से ऊंचा रहा है और आसमान को छू रहा है। जैसे कि हम कहते हैं कि touch the sky with glory, तो यहाँ पर देखा जा सकता है जैसे कि उन्होंने कहा कि हम आसमान को छूने के लिए तैयार हैं। तो भारतीय वायुसेना और भारतीय, चाहे वो थल सेना हो या नौसेना हो, तीनों के ही जोश में किसी बात की कमी नहीं है। और प्रधानमंत्री Narendra Modi के लेह में पहुंच जाने के बाद तो सेनाओं का जो जज्बा है, जो जोश है, वो और बढ़ गया है। और इसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi की और राष्ट्रपति की जो मुलाकात होती है ये भी बहुत अहम मानी जा रही है। साथ में ही उपराष्ट्रपति का इस वक्त जो ट्वीट आता है वो भी इस वक्त अहम माना जा रहा है। तो ये स्थिति जो बनी हुई है ये चाइना को उसके ही भाषा में सबक सिखाने के लिए, क्योंकि लोगों की भी इस पर राय है कि कब तक हम चाइना से इस तरीके से विवाद से लड़ते रहेंगे, आखिर इसका परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए। तो चाइना को भी उसके ही भाषा में जवाब देकर इसका परमानेंट सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए था और वो Modi सरकार ने ढूंढ लिया। अगर कोई भी भारत की तरफ आंख उठाकर देखता है तो उसको अब करारा जवाब दिया जाएगा और इस वक्त करारा जवाब दिया भी जा रहा है। आर्थिक रूप से चाइना को इतना तोड़ दिया गया है कि उसकी बौखलाहट सामने आ गई है, उसको इतनी मिर्ची लगी है कि वो इस पर ग्लोबल टाइम्स के जरिए और ग्लोबल टाइम्स के एडिटर के जरिए किस तरीके से बयानबाजी कर रहा है। यहाँ तक कि विदेश मंत्रालय का भी बयान इस पर आ जाता है जैसे ही प्रधानमंत्री Narendra Modi लेह में पहुंचते हैं। और इससे चीन को यह भी संदेश गया है कि धीरे-धीरे कब्जा करने वाली उसकी जो रणनीति है भारत वो अब और नहीं सहेगा। जिस तरीके से सैनिकों के साथ प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बातचीत की, उससे साफ है कि भारत के चीन के साथ बातचीत का रास्ता खुला छोड़ा है, मगर किसी भी आक्रामक कार्रवाई का जवाब देने को तैयार है। तो इस पर भी सवाल कई सारे लोग खड़े कर रहे थे, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और सेना पर भी सवाल उठाने वाले हमारे देश में है। लेकिन इस वक्त जो स्थिति बनी हुई है, यह देखा जा सकता है कि देश की जनता, सेना और सरकार एकजुट होकर चाइना के खिलाफ खड़ी हुई है, क्योंकि आर्थिक रूप से जिस तरीके से पूरे देश ने मुहिम चलाई है चाइना को तोड़ने के लिए और जिस तरीके से सीमा पर हमारे जवान खड़े हैं और प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस तरीके से इस वक्त अहम फैसले ले रहे हैं और जो हाई लेवल की मीटिंग्स हो रही हैं, जिस तरीके से अजीत डोभाल चाहे वो रक्षा मंत्री हो, सब एक साथ चाइना को पूरी तरीके से घेरने की तैयारी हो चुकी है। क्योंकि और जो देश हैं दुनिया भर के, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे वो रशिया हो, चाहे वो Japan हो, चाहे वो अमेरिका हो, सारे ही देश चीन को इस वक्त सबक सिखाने के लिए तैयार हैं और वहीं पर वो सारे देश भारत के साथ हैं। तो प्रधानमंत्री Narendra Modi का लेह दौरा और उसके बाद हाई लेवल मीटिंग और उसके बाद अब राष्ट्रपति से मुलाकात और इसके बाद भी अभी मीटिंग्स होनी है। और रक्षा मंत्री जिस तरीके से अभी इस वक्त वो लेह Ladakh का दौरा करके आए हैं और उसी इस वक्त वो जो रक्षा सौदे हो रहे हैं, ये भी अहम बातें इस वक्त दिखाई दे रही हैं। तो ये कहा जा रहा है अब कुछ बड़ा होने वाला है और कुछ बदलने वाला है, जो सत्तर सालों में नहीं हुआ वो अब इस वक्त होने वाला है। और इसीलिए प्रधानमंत्री Narendra Modi हो या देश की तीनों सेनाएं हों, तो ये पूरी तरीके से तैयार हैं और चीन को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारत की जनता भी पूरी तरीके से तैयार है, चाहे वो आर्थिक बहिष्कार हो या फिर सीमा पर जवानों की तैनाती हो या मिसाइल की तैनाती हो या तमाम तरीके के जो आधुनिक हथियार हैं वो सीमा पर तैनात कर दिए गए हैं। तो चीन जिस तरीके से उसकी नीति रही है, अब उसके तहत उसको बड़ा परिणाम भुगतना पड़ेगा। इस मुद्दे पर आप भी अपनी राय रख सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे।